गोवर्धन एक आवश्यक विषय वाणी पीटिया से जो लोग अन्य देवताओं की पूजा कर रहे हैं वे अंधे हो गए हैं, उन्होंने अपनी इंद्रियां खो दी हैं। हृत ज्ञान, हृत ज्ञान, वास्तविक ज्ञान खो गया है, वास्तविक ज्ञान खो गया है, इसलिए वे इतने सारे देवताओं के पीछे हैं। कृष्ण कहते हैं, ये मेरा निर्मित शब्द नहीं है। कामैस्तैस्तैर्हृत ज्ञानाय जनते अन्य देवता, भगई सात दशमलव दो शून्य। किसी भी देवता की पूजा करने की कोई आवश्यकता नहीं है। यह गोवर्धन पूजा है। यह गोवर्धन पूजा नंद महाराज इंद्र की पूजा की व्यवस्था कर रहे थे और कृष्ण ने इसे रोक दिया और उन्होंने उसे गोवर्धन की पूजा करने के लिए नियुक्त किया, जो कृष्ण का प्रतिनिधित्व है। वो गोवर्धन पूजा है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स गोवर्धन श्रेणी में देखा गया है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण। भगवान चैतन्य और स्वरूप दामोदर के गायब होने के बाद रघुनाथ दास गोस्वामी को इन दो महान व्यक्तित्वों से अलगाव महसूस हुआ और इसलिए उन्होंने वृंदावन में गोवर्धन पहाड़ी से कूदकर अपनी जान देने का फैसला किया। हालांकि ऐसा करने से पहले वह श्री रूप गोस्वामी और सनातन गोस्वामी के चरण कमल देखना चाहते थे। चैतन्य चरितामृत अंत्यलीला दस दशमलव नौ चार, जैसा कि ललिता माधव में वर्णित है, कृष्ण की क्षमता प्रकट हुई जब उन्होंने अपने बाएं हाथ की छोटी उंगली से गोवर्धन पर्वत को उठाया। सभी गोपियां कृष्ण की अद्भुत उपलब्धि को देख रही थीं और कृष्ण भी गोपियों को देखकर मुस्कुरा रहे थे। जब कृष्ण की नजर गोपियों के स्तनों पर गई तो उनके हाथ कांपने लगे और उनके हाथ को हिलते देख पहाड़ी के नीचे मौजूद सभी चरवाहे थोड़ा परेशान हो गए। तभी भयंकर गर्जना की आवाज आई और वे सभी कृष्ण से सुरक्षा के लिए प्रार्थना करने लगे। भक्ति का अमृत अध्याय बाईस। कभी-कभी वह राधा रानी द्वारा प्रदर्शित मन की स्थिति को व्यक्त करते हुए बहुत जोर से रोते हुए तेज गति से इन टीलों की ओर दौड़ता था। इस प्रकार chaitanya mahaprabhu कृष्ण और उनकी लीलाओं के विचारों में लीन थे। उनकी मन स्थिति ने उन्हें वृंदावन और गोवर्धन पर्वत का वातावरण प्रदान किया और इस प्रकार उन्होंने अलगाव और मिलन के दिव्य आनंद का आनंद लिया। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला दो दशमलव नौ। गर्ग मुनि ने नंद महाराज को आगे संकेत दिया है कि उनके बेटे को गोवर्धन पर्वत उठाने की असामान्य शगल के कारण गिरिधारी भी कहा जाएगा।
चूँकि गर्ग मुनि एक ज्योतिषी थे, वे भूत और भविष्य की हर बात को समझ सकते थे और इस प्रकार उन्होंने कहा, मैं उनकी गतिविधियों और नामों के बारे में सब कुछ जानता हूँ, लेकिन अन्य लोग नहीं जानते हैं। ये बच्चा सभी ग्वालों और गायों के लिए बहुत प्रसन्न होगा। वृंदावन में बहुत लोकप्रिय होने के कारण वह आपके लिए सभी अच्छे भाग्य का कारण होगा। कृष्ण पुस्तक अध्याय आठ। इस प्रकार गोवर्धन सदैव भगवान के चरण कमलों के संपर्क में रहता है और क्योंकि गोवर्धन पर्वत भगवान कृष्ण और बलराम का बहुत आभारी है, ये भगवान को अर्पित करने के लिए विभिन्न प्रकार के फलों, जड़ों और जड़ी बूटियों के साथ साथ अपनी झीलों से बहुत ही मनभावन क्रिस्टल जल भी प्रदान करता है। हालांकि गोवर्धन हिल द्वारा दी जाने वाली सबसे अच्छी प्रस्तुति गायों और बछड़ों के लिए नई उगाई गई घास है। गोवर्धन पर्वत जानता है कि भगवान को उनके सबसे प्रिय सहयोगियों, गायों और चरवाहे लड़कों को प्रसन्न करके कैसे प्रसन्न किया जाए। कृष्ण पुस्तक अध्याय इक्कीस। नर तोते ने गाया, परम पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण की महिमा ब्रह्मांड में हर किसी के लिए फायदेमंद है। उनकी सुंदरता वृंदावन की गोपियों पर विजय प्राप्त करती है और ये उनके धैर्य को कम कर देती है। उनकी लीलाएं भाग्य के देवी को आश्चर्यचकित करती हैं और उनकी शारीरिक शक्ति गोवर्धन पर्वत को एक गेंद जैसे छोटे खिलौने में बदल देती है। उनके बेदाग गुण असीमित हैं और उनका व्यवहार सभी को संतुष्ट करता है। भगवान कृष्ण सभी के लिए आकर्षक हैं। ओह, हमारे भगवान पूरे ब्रह्मांड को बनाए रखे। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला सत्रह दशमलव दो दस। गोवर्धन पर्वत पर ही कृष्ण अपने चरवाहे मित्रों के साथ गायें चराते थे और वहीं उन्होंने अपनी सबसे प्रिय श्री राधा से मुलाकात की और उनके साथ प्रेमपूर्ण लीलाएं की। गोवर्धन के तल पर स्थित राधा कुंड सभी से श्रेष्ठ है क्योंकि यहीं पर कृष्ण का प्रेम उमड़ता है। उन्नत भक्त राधा कुंड में निवास करना पसंद करते हैं क्योंकि यह स्थान कृष्ण और राधा रानी रति विलास के बीच शाश्वत प्रेम संबंधों की कई यादों का स्थल है। निर्देश का अमृत पाठ नौ। जब वर्षा ऋतु पूरी तरह समाप्त नहीं हुई थी बल्कि धीरे धीरे शरद ऋतु में बदल रही थी, कभी कभी खासकर जब जंगल के भीतर वर्षा होती थी तो कृष्ण और उनके साथी एक पेड़ के नीचे या गोवर्धन पहाड़ी की गुफाओं के भीतर बैठते थे और पके हुए फलों को खाने और बातचीत का आनंद लेते थे। बहुत खुशी के साथ। जब कृष्ण और बलराम जंगल में थे तो माता यशोदा उन्हें कुछ फल, मिठाइयाँ और दही के साथ चावल भेजा करती थीं। कृष्ण उन्हें लेकर यमुना के तट पर पत्थर की एक शिला पर बैठ जाते और अपने मित्रों को अपने साथ आने के लिए बुलाते। कृष्ण पुस्तक अध्याय बीस।